हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में सारे आईपीओस के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं व्रज आयरन से। दोस्तों VRAJ iron steel IPO का आपको पता है आज आखिरी दिन है, बल्कि आप कह सकते हैं कुछ आखिरी घंटे बचे हुए हैं जब जाकर ये जो इशू है वो हमको बंद होता हुआ देखने को मिलेगा। एंड नो डाउट दोस्तों अब आज इशू क्लोज हो जाएगा। 195 से 207 का प्राइस बैंड है, सेवेंटी टू शेयर्स का लॉट साइज है, कुल मिलाकर 171 करोड़ का ये इशू है, जिसमें से पूरा का पूरा फ्रेश इशू है। और ये बात ध्यान रखिएगा, इसकी लिस्टिंग हमको B S E, N S E दोनों पर होती हुई नजर आने वाली है। अभी तक का दोस्तों जो सब्सक्रिप्शन देखने को मिल रहा है इसमें Q I B category almost 75 time subscribe हो चुकी है। मैंने कल भी कहा था कि मुझे लगता है कि यहाँ पर जो क्यू आई बी कैटेगरी है वो 100 गुना तक सब्सक्राइब हो सकती है। I think उससे भी थोड़ी बहुत ज़्यादा हो सकती है, बट अभी तक 75 टाइम्स यानी ऑलमोस्ट ढाई हज़ार करोड़ रुपए के आसपास इसके अंदर क्यू आई बीज ने पैसा लगा दिया है। इसके बाद एच एन आई कैटेगरी आती है जो 173 टाइम्स हमको सब्सक्राइब होती हुई नजर आ चुकी है। ऑलमोस्ट 4445 करोड़ रुपए जो है वो बेसिकली यहाँ पर एच एन आई कैटेगरी ने लगाया है, जिसमें बिग एच एन आई कैटेगरी ने almost 169 times and small H N I category ने 181 टाइम्स। जो रिटेल कैटेगरी है वो भी कहीं पीछे नहीं है, 48 टाइम्स के आसपास रिटेल पोर्शन में सब्सक्राइब हो चुका है। और कुल मिलाकर अभी तक 82 टाइम्स, जी हाँ 82 टाइम्स दोस्तों जो इशू है वो हमको भरने में कामयाब होता हुआ दिखा है। तो नो डाउट हम कह सकते हैं कि जो इशू है उसको बहुत ही मैसिव रिस्पांस मिलता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड नो डाउट दोस्तों 3 बजे के बाद जो गति है वो थोड़ी सी और हमको बढ़ती हुई नजर आती है सब्सक्रिप्शन की। तो मेरे हिसाब से देखिए जो सब्सक्रिप्शन है वो नो डाउट बहुत अच्छा निकल कर इसके अंदर अभी तक आ रहा है। इसके बाद दोस्तों जो इशू आता है वो है EMCURE PHARMA। जी हाँ, EMCURE PHARMA इशू भी ओपन होने वाला है। अब अब ध्यान रखिएगा मेन बोर्ड आईपीओस की आपको एक बाहर से लगती हुई नजर आने वाली है in the month of June, July, माफ़ करिएगा ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ। देखिए जुलाई इसलिए कह रहा हूँ बिकॉज नो डाउट जिस तरीके से दोस्तों यहाँ पर जो बड़े बड़े इशूज़ है वो हमको आते हुए दिखेंगे, क्वालिटी आईपीओज आते हुए दिखेंगे। और ये कह सकते हैं कि दोस्तों, क्योंकि आप कह सकते हैं कि देखिए इलेक्शन का बहुत असर था, बट आई थिंक वो सारा असर जो है वो बिल्कुल बाजार में जा चुका है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जुलाई के मंथ में आप एस एम ईज भी बहुत इशू देखेंगे एंड मेन बोर्ड भी बहुत सारे इशू देखेंगे, बल्कि बड़े बड़े इशूज़ भी देखेंगे। तो EMCURE PHARMA पहला बड़ा इशू है जो ओपन होने वाला है 3 जुलाई से 5 जुलाई के बीच में। 10 रुपये की फेस वैल्यू है, प्राइस बैंड रिलीज कर दिया गया है। 960 से one triple, one double zero eight यानी ऑलमोस्ट एक हज़ार आठ रुपये का प्राइस बैंड कंपनी ने सेट रखा है। 14 शेयर आपको मिलेंगे, कुल मिलाकर 1952 करोड़ का इशू है, जिसमें से 800 करोड़ का फ्रेश इशू है और ऑफर फॉर सेल है ग्यारह सौ बावन करोड़ का। इसमें कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए नाइन्टी रुपीज़ पर शेयर का डिस्काउंट भी रखा है और B S E, N S E दोनों पर आपको लिस्ट होता हुआ नजर आएगा। इसके अंदर दोस्तों 50% है क्यू आई बी के लिए, 35% है रिटेलर्स के लिए एंड 15% है for the H N I category. तो लेट्स सी कितना बढ़िया दोस्तों ये कर पाता है, बट ये देखना बहुत दिलचस्प होगा मेरे हिसाब से कि कितना पैसा निकल कर आता है दोस्तों इस इशू के अंदर। नो डाउट रिस्पॉन्स मिलेगा, बट कितना आएगा वो बहुत इंटरेस्टिंग होगा देखना। और इसी के साथ साथ एक और नया मेन बोर्ड आईपीओ जो 3 जुलाई से ही ओपन होगा उसका नाम है BANSAL WIRES। जी हाँ, BANSAL WIRES IPO open होने वाला है 3 से 5 जुलाई के बीच में। 5 रुपए की फेस वैल्यू है, 243 से 256 रुपीज़ का प्राइस बैंड कंपनी ने सेट करा है। 58 शेयर्स का लॉट साइज है, 745 करोड़ का इशू है, पूरा का पूरा फ्रेश इशू है और B S E, N S E दोनों पर लिस्ट होगा। इसके अंदर दोस्तों 50% है category for the Q I B category, 35% है for the retail and 15% है for the H N I category. वैसे कंपनी के बारे में अगर बात करता हूँ थोड़ी बहुत सो देखिए BANSAL WIRES और कंपनी का काम किसका है? स्टेनलेस वायर का। ये 1985 से कंपनी काम कर रही है और कंपनी तीन मेजर सेगमेंट्स में काम करती है। इसमें high carbon steel wire, low carbon steel wire और स्टेनलेस स्टील वायर। कंपनी के पास ऑलमोस्ट तीन हज़ार different types of steel wire products है जो रेंज करते हैं thin to very thick, right. Company के पास ऑलमोस्ट पाँच हज़ार कस्टमर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। सो, अपने आप में देखिए कंपनी काफ़ी बढ़िया नज़र आती है। अगर मैं प्रॉफिटेबिलिटी की बात करता हूँ, रेवेन्यू की बात करता हूँ, तो रेवेन्यू दोस्तों कंपनी ने 2022 के अंदर 2205 करोड़ का रिपोर्ट किया था, अगले साल 2400 करोड़ का रिपोर्ट किया, फिर 2470 करोड़ का रिपोर्ट किया। मुनाफा इसी बीच अगर आप देखेंगे कंपनी का 57 करोड़, 59 करोड़, 78 करोड़, तो मुनाफा बढ़ता हुआ नजर आया। अगर कंपनी के return on equity, return on capital employed आप देखेंगे तो वो भी हमको बढ़िया दिखते हैं। हाँ, डेट टू इक्विटी थोड़ा सा कम होना चाहिए, इसमें कोई डाउट नहीं है, बट ठीक है, इसके बारे में और बात करेंगे जल्द, because company के नो डाउट यहाँ पर मार्जिन आपको बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिलेंगे, 2-3% के। सो let's see यहाँ पर कैसा करता है इशू, इसके अंदर जल्द डिटेल में हम वीडियो लेकर आएंगे। अब चलिए ग्रे मार्केट पर बात कर लेते हैं। बाकी आपको एक और खबर दे देता हूँ, अकॉर्डिंग टू what sources से इस महीने के अंदर दोस्तों ओला इलेक्ट्रिक का ipo भी ओपन हो सकता है, ये भी ध्यान रखिएगा। BANSAL WIRES की देखिए कोई भी ग्रे मार्केट अभी तक स्टार्ट नहीं हुई है। EMCURE PHARMA की अगर बात करें तो ग्रे मार्केट स्टार्ट हो चुकी है 26.79%, यानी ग्रे मार्केट बहुत शानदार हम कह सकते हैं देखने को मिल रही है। 26.79% करंटली हमको चलती हुई नजर आ रही है। Let's see कितना यहाँ पर ग्रे मार्केट टिक पाती है, because अभी तो देखिए ओपनिंग है, ओपनिंग के बाद टिकना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Let's see क्या होता है। नेक्स्ट आता है दोस्तों यहाँ पर एम के लेबोरेटरीज, एक N S E S M E issue है जो ओपन होने वाला है from third of July to fifth of July. Sixty eight rupees का प्राइस बैंड है, कोई ग्रे मार्केट नहीं है। Forty six point six eight crore का इशू का साइज है और 3 जुलाई से 5 जुलाई के बीच में ओपन होगा। नेक्स्ट आता है नेफ्रो केयर इंडिया, एक N S E S M E issue है जो ओपन हो चुका है आज से और ये 2 जुलाई तक ओपन रहेगा। नाइन्टी रुपीज़ का प्राइस बैंड है, सौ रुपये का प्रीमियम है, यानी ऑलमोस्ट 111% का प्रीमियम देखने को मिल रहा है। बाकी 41.26 करोड़ का इशू का साइज है और ये ओपन हो चुका है, 2 जुलाई तक क्लोज होगा। नेक्स्ट आता है VRAJ IRON AND STEEL, जैसा भी हमने बताया ग्रे मार्केट आप देख सकते हैं 43.48% करंटली चलती हुई नजर आ रही है। I think जिस तरीके से आज लिस्टिंग हुई Stanley की, थोड़ा सा मुझे डिसअपॉइंट किया, मेरे हिसाब से 40% से ऊपर बनता था, बट ठीक है जहाँ पर भी लिस्ट हुआ अब उसका असर थोड़ा बहुत ग्रे मार्केट पर पड़ा है, और वरना मेरे हिसाब से अभी देखिए व्रज की ग्रे मार्केट अगर अच्छी लिस्टिंग हो जाती तो 45% के पार होती ही होती, बट ठीक है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मेरे हिसाब से इसकी ग्रे मार्केट 45% के पार हो जाएगी, यहाँ पर कोई बहुत बड़ा इशू नहीं आएगा। Let's see क्या होता है। नेक्स्ट आता है डीनस्टिन टेक, एक N S E S M E issue है जो दोस्तों ओपन 26 जून से हुआ था और आज आखिरी दिन है। बाकी कोई ग्रे मार्केट नहीं है, उसके बावजूद भी 18 टाइम सब्सक्राइब हो चुका है, तो ये अपने आप में मुझे चौंकाता है कभी कभार कि देखिए यहाँ पर या तो काफ़ी लोगों को इस कंपनी के बारे में बहुत कुछ अच्छा पता है जो बहुत सारे लोगों को नहीं पता है, बट या फिर ऐसा लगता है कि एक होप है कि यहाँ पर पैसा लगा देते हैं पैसा बन जाएगा। अगर आप इस तरीके से कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा ध्यान से रहिए, because ऐसे में याद रखिएगा थोड़ा बहुत फ्रॉथ है इसके अंदर, इसको मैं डिनाई नहीं कर सकता। नेक्स्ट आता है दोस्तों जो इशू जिसका नाम है the money fair, जो कल बंद हुआ, आज allotment, माफ़ करिएगा इसका allotment आपको आता हुआ नजर आएगा 1 जुलाई को, बाकी बंद हो गया था लेकिन आज आ जाना चाहिए, लेकिन कंपनी ने 1 जुलाई ऑप्ट करा allotment के लिए, सो ठीक है 20% का इसका करंट प्रीमियम चलता हुआ नजर आ रहा है। पेट्रो कार्बन एंड केमिकल्स एक N S E S M E issue है जो कल बंद हुआ, और 92 टाइम सब्सक्राइब भी हुआ। 52% का दोस्तों इसका प्रीमियम है और इसकी लिस्टिंग होगी on second of July, but allotment आज ही है। जी हाँ, ट्वेंटी एट्थ ऑफ जून यानी आज allotment हमको देखने को मिलेगा। तो आप सबको बेस्ट ऑफ लक। नेक्स्ट आता है अलाइड BLENDERS, ग्रे मार्केट में गिरावट देखने को साफ मिल रही है। उसके पीछे का रीज़न क्या है, रीज़न आपको मैंने बताया, जो लिस्टिंग हुई Stanley की उसने अफेक्ट डाला है। बट मेरे हिसाब से देखिए allotment आज आ जाएगा और उसके बाद लिस्टिंग, जैसे मैंने कहा मुझे लगता नहीं कि नेगेटिव में होगी, बट हाँ ये देखना होगा कि कितने ऊपर लिस्टिंग होती है, ये देखना दिलचस्प होगा। आप हो सकता है कि आपको चौंका भी दे लिस्टिंग पे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बट let's see क्या होता है। नेक्स्ट आता है दोस्तों इशू जिसका नाम है डिवाइन पावर, एक N S C S M issue है जिसका क्लोजिंग हमको देखने को मिला कल और आज allotment है। ऑलमोस्ट 393 टाइम्स हमको सब्सक्राइब भी होता हुआ देखने को मिला और मैसिव सब्सक्रिप्शन आप कह सकते हैं नजर आया। बाकी इसका allotment आज है और 2 जुलाई को लिस्टिंग है। नेक्स्ट आता है जिसका नाम है दोस्तों इशू, वो है शिवालिक पावर कंट्रोल, एक N S C S M issue जो क्लोज हुआ था 26 जून को, 27 जून यानी allotment आउट हो चुका है। 175% का इसका प्रीमियम है और लिस्टिंग है 1 जुलाई को, तो लेट्स सी कितने ऊपर ये लिस्ट हो पाता है। नेक्स्ट इशू आता है दोस्तों स्लाइवन प्लाईबोर्ड, जिसका allotment भी आउट हो चुका है, 49% का प्रीमियम है और सत्ताईस, सॉरी, 1 जुलाई को इसकी भी लिस्टिंग है, तो 27 जून को यानी कल इसका allotment हो चुका है, तो अब 1 जुलाई को ये लिस्ट होगा। अपने आप में अच्छी लिस्टिंग हो सकती है जिस तरीके से प्रीमियम चल रहा है। नेक्स्ट है मैनसन इंफ्राटेक, जिसका भी allotment दोस्तों आउट हो चुका है, बल्कि लिस्टिंग है अब कल, यानी जिस दिन अगले, अगले दिन मार्केट खुलेगा यानी मंडे को, बढ़िया लिस्टिंग हो सकती है। नेक्स्ट आता है विसामन ग्लोबल सेल्स, जिसका भी दोस्तों अगर आप प्रीमियम देखेंगे तो ऑलमोस्ट 32.56% का चल रहा है और लिस्टिंग है फर्स्ट ऑफ जुलाई को। बाकी दोस्तों आज जिसकी लिस्टिंग हुई जिसमें Stanley lifestyle था 34% पर लिस्ट होता हुआ देखने को मिला, प्रीमियम ऑलमोस्ट 47% चल रही थी, तो उसके सामने 34% की लिस्टिंग को कोई खास अच्छा माना जा, माना जा नहीं सकता, बट ठीक है जहाँ पर भी लिस्ट हुआ। वहीं अगर बात करता हूँ मेडिकेम एंड ऑर्गेनिक्स की, तो लिस्टिंग हुई छप्पन फाड़ के 200% का प्रीमियम के सामने 300% पर लिस्टिंग। तो इस तरीके के देखिए लिस्टिंग्स भी होती है और कुछ लिस्टिंग डिसअपॉइंट भी करती है।